हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं divisibility rules. ठीक है, तो किसी भी रैंडम नंबर को किसी एक पर्टिकुलर नंबर से डिवाइड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, ये चेक करने के लिए हमारे पास कुछ रूल्स होते हैं। ठीक है, उसको हम divisibility rules बोलते हैं। ठीक है, तो ये कंसेप्ट हमारा वहां काम आता है जहां पे हमारे पास बहुत बड़ा नंबर हो और हमें उसको डिवाइड करना हो और हमें पता ना लग रहा हो कि हमें इसे किस नंबर से डिवाइड करना चाहिए। तो वहां पे अगर आपको divisibility rules का कंसेप्ट पता है तो आप आसानी से पता कर सकते हैं कि वो नंबर आसानी से किस नंबर से डिवाइड हो जाएगा। ठीक, तो आज हम टू से इलेवन तक के जो नंबर्स होते हैं उनके divisibility rules के बारे में पढ़ेंगे। ठीक, तो सबसे पहले बात करते हैं टू की डिविजिबिलिटी के बारे में। ठीक, तो किसी भी नंबर को टू से डिवाइड करने के लिए उसका जो लास्ट डिजिट होगा वो इवन होना चाहिए। ठीक है, वो नंबर अगर इवन है तो वो आसानी से टू से डिवाइड होगा, यानी वो टू से पूरा पूरा कंप्लीटली डिवाइड होगा अगर लास्ट वाली डिजिट उसकी इवन नंबर है। ठीक, थ्री की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए कि कोई नंबर थ्री से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, उसके लिए हम क्या करेंगे, जितने भी उसके डिजिट है उस नंबर के उन सबको ऐड कर लेंगे और ऐड करके जो हमें नंबर मिलेगा अगर वो थ्री से डिवाइड होता है तो वो पूरे का पूरा नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो एग्जाम्पल के लिए हमारे पास कोई नंबर है, ठीक है, one two five six double two, ठीक है, ये कोई नंबर है, तो हम इसके सारे डिजिट्स को ऐड कर लेंगे। अगर इसका सम कोई भी अगर इसका मल्टी थ्री का मल्टीपल बनता है, ऐसा नंबर आता है जो मतलब थ्री से आसानी से डिवाइड हो जाता हो, तो ये पूरे का पूरा नंबर थ्री से डिवाइड होगा। तो अगर हम यहाँ पे इसको ऐड कर ले तो one plus two plus five plus six plus two plus two gives seven eight eight six fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen, और एटीन जो है वो थ्री का मल्टीपल है और ये आसानी से थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो इसका मतलब ये पूरा का पूरा नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा। ठीक, अब बात करते हैं फोर की डिविजिबिलिटी की। तो अगर हमें ये चेक करना है कि कोई नंबर फोर से डिविजिबल है कि नहीं है, तो उसके लास्ट दो टर्म्स अगर लास्ट के दो डिजिट उसके अगर फोर से डिवाइड हो जाते हैं तो वो पूरे का पूरा नंबर फोर से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए देखें यहाँ पे four thousand five hundred twenty four एक नंबर दिया हुआ है। अगर इसके हम लास्ट के दो डिजिट देखें तो इसके लास्ट दो डिजिट है ट्वेंटी फोर, टू और फोर ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर फोर से आसानी से डिवाइड होता है, तो इसका मतलब ये पूरा पूरा नंबर फोर से डिवाइड होगा। तो आप इसको चेक भी कर सकते हो। ठीक, तो अब बात करते हैं फाइव की डिविजिबिलिटी की। तो कोई भी नंबर अगर हमें चेक करना हो कि वो फाइव से डिवाइड होता है कि नहीं होता है, तो उस नंबर का जो लास्ट डिजिट है या तो वो जीरो होनी चाहिए या तो फिर फाइव होना चाहिए। ठीक है, तो लास्ट का डिजिट या तो फाइव हो या तो जीरो हो, तो वो पूरे का पूरा नंबर फाइव से डिवाइड होगा। ठीक है, तो अब बात करते हैं सिक्स की डिविजिबिलिटी की। तो अगर कोई नंबर हमें ये चेक करना है कि वो सिक्स से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, तो उसके लिए हम ये चेक करेंगे कि वो नंबर टू और थ्री से डिवाइड होता हो, ठीक है। टू और थ्री से दोनों नंबर से वो अगर डिवाइड हो रहा है तो वो सिक्स से भी डिवाइड होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक नंबर है, तो अगर मैं इसको चेक करूं तो टू और थ्री की हम डिविजिबिलिटी पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो लास्ट नंबर इवन है तो ये टू से डिवाइड हो जाएगा। और अगर इनका सम कर लूं मैं तो ये हो गया one plus two three, three plus five eight, eight six fourteen, fifteen sixteen, sixteen eight twenty four, ठीक है। तो इसका टोटल सम जो हो रहा है वो ट्वेंटी फोर हो रहा है और ट्वेंटी फोर थ्री से डिविजिबल होता है, तो इसका मतलब ये पूरे का पूरा नंबर सिक्स से भी डिवाइड होगा, ठीक है। तो आप बात करते हैं सेवन के डिविजिबिलिटी रूल के बारे में, ठीक है। तो अगर हमें चेक करना है कि कोई नंबर सेवन से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, तो हम क्या करेंगे, उस नंबर का लास्ट डिजिट को डबल कर लेंगे और जो बाकी नंबर बचा उसमें से उस लास्ट डिजिट को जो हमने डबल कर चुके हैं जिसको, उसको माइनस कर लेंगे। अगर उसको माइनस करने पे ऐसा नंबर हमें मिलता है जो सेवन से आसानी से डिवाइड होता हो, तो वो नंबर सेवन से डिविजिबल होगा। एग्जाम्पल के लिए ये नंबर है फोर एटी थ्री, ठीक है। तो इसकी जो ये लास्ट टर्म है थ्री, इसको हम डबल कर लेते हैं तो ये हो गया सिक्स, और इस जो बाकी रिमेनिंग नंबर बचा हमारे पास उससे इसको सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, तो फोर्टी एट माइनस सिक्स ये हो गया फोर्टी टू, और फोर्टी टू जो होता है वो सेवन का मल्टीपल होता है, तो इसका मतलब ये पूरे का पूरा नंबर सेवन से डिवाइड होगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं एट के डिविजिबिलिटी की। तो एट से कोई नंबर डिवाइड होता है कि नहीं होता है ये चेक करने के लिए हम ये देखेंगे कि जो भी हमारे पास नंबर है उसके लास्ट थ्री डिजिट एट से डिवाइड होने चाहिए। अगर वो लास्ट के तीन डिजिट एट से डिवाइड हो रहे हैं तो वो पूरे का पूरा नंबर एट से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे हमारे पास ये नंबर है, हम इसको चेक करना चाहें कि एट से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, हम इसके लास्ट तीन डिजिट को एट से डिवाइड कर लेंगे। तो अगर इसको देखो टू एटी एट को, तो ट्वेंटी फोर एट थ्री से ट्वेंटी फोर बच्चा यहाँ फोर फोर्टी एट और एट सिक्स है फोर्टी एट, तो ये पूरा डिवाइड हो रहा है एट से, तो ये पूरा का पूरा नंबर एट से डिवाइड हो रहा होगा, ठीक। तो आप बात करते हैं नाइन के डिविजिबिलिटी की। अगर हमें कोई नंबर चेक करना है कि वो नाइन से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, जो हमारे पास नंबर है उसके सारे डिजिट्स को हम ऐड कर लेंगे और उसके बाद जो हमें नंबर मिले वो अगर नाइन का मल्टीपल है, ठीक है, तो वो नंबर नाइन से डिविजिबल होगा, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए, ठीक, अब ये नंबर है, अगर हम इसके सारे डिजिट्स को ऐड कर लें, four plus three plus five plus three plus three, तो seven, four plus three seven, seven five twelve, twelve और थ्री Fifteen, fifteen plus three eighteen, तो एटीन जो है नाइन का मल्टीपल होता है, तो ये पूरा का पूरा नंबर जो होगा नाइन से डिवाइड हो जाएगा, ठीक। अब बात करते हैं टेन की डिविजिबिलिटी की। तो ये सबसे आसान है। किसी भी नंबर में अगर लास्ट में जीरो है, यानी उसकी लास्ट डिजिट अगर जीरो है तो वो आसानी से टेन से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। पूरा कंप्लीटली डिवाइड तभी होगा जब लास्ट में जीरो होगा, ठीक। कोई भी नंबर है थ्री फोर नाइन सेवन, last में जीरो होना चाहिए। लास्ट में अगर जीरो है तो कोई भी नंबर टेन से डिविजिबल तब होगा जब उसके लास्ट में जीरो होगा, ठीक है। अब बात करते हैं इलेवन के डिविजिबिलिटी रूल की। तो अगर हमें ये चेक करना है कि कोई नंबर इलेवन से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, तो हम क्या देखेंगे, हम उस नंबर के जितने भी इवन प्लेसेस पे डिजिट्स हैं उनको ऐड कर लेंगे सेपरेटली, और जो ऑड प्लेसेस पे डिजिट्स हैं उनको अलग से ऐड कर लेंगे, और फिर उन दोनों का डिफरेंस देखेंगे, यानी उन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। अगर उसको सब्ट्रैक्ट करके, उन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके जीरो आता है या इलेवन का मल्टीपल आता है तो वो नंबर इलेवन से डिविजिबल होगा। तो एग्जाम्पल देखते हैं इसका एक। तो यहाँ पे हमारे पास नंबर है, ठीक है। तो इसके जो इवन प्लेसेस पे जो नंबर हैं और ऑड प्लेसेस पे नंबर है उसको हम अलग अलग ऐड कर लेते हैं। और हाँ, एक चीज याद रखना कि इसको आ, किसी भी तरह से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, जो भी बड़ा होगा। अगर इवन प्लेसेस वाला सम बड़ा हो रहा है और ऑड प्लेसेस वाला सम छोटा है तो उसको वैसे माइनस कर लो या वाइस वर्सा, ठीक है। तो मतलब बड़े वाले सम में से छोटे वाले सम को माइनस करना है। उसके बाद अगर जीरो आ जाए या इलेवन का मल्टीपल आ जाए तो वो नंबर इलेवन से डिविजिबल होगा, ठीक। तो यहाँ पे ये ऑड प्लेसेस के नंबर हैं एट नाइन एट एट, ठीक है। तो इसको हम ऐड कर लेते हैं, तो nine plus eight plus eight, तो ये हो गया नाइन एट सेवनटीन, सेवनटीन और एट हो गया ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये ऑड प्लेसेस का हो गया। अब इवन प्लेसेस का one plus zero plus two, one plus zero plus two, तो ये हो गया इस तरफ one plus zero plus two, तो इसका सम हो गया थ्री। अब अगर इसको सब्ट्रैक्ट कर दें तो twenty five minus three equal to twenty two, ठीक है। तो ट्वेंटी टू जो होता है वो इलेवन का मल्टीपल है, तो इसका मतलब ये इलेवन से डिविजिबल होगा नंबर, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, ठीक है। तो अगर आपको ये पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। So keep supporting and thank you so much.